हाई फ्रेंट्स मैं प्रभश्टिनी आप सभी को स्वागत करती हूँ मेरी किचन पे आज हम बनाएंगे क्रिस्पी और कुर्कुरे करेले अगर आप सबको आज का रेसीपी अच्छे लगे तो मेरे चनल को सब्सक्राइब करना अब चलते हैं कुर्कुरे और क्रिस्पी करेले बनने की प्रोसेस में चलते हैं पहले हम दो चम्मच बेसन लेके दो चम्मच राइस फ्लावर राइस फ्लावर डालने से करेले हमारे क्रिस्पी बनते हैं हल्दी पावडर नमच लाल मिर्च पावडर और थोड़ी सी धनिया पावडर डाल कर इसे हम अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसमें करेले को डालेंगे इसको हम अच्छे सरासे मिला लेंगे इस पर हम थोड़ी सी पानी डालेंगे अच्छे हम अच्छे सरासे मिला लेंगे अच्छे सरासे पावडर अच्छे सरासे मिला लेंगे अच्छे सरासे मिला लेंगे करले हमारे अच्छे से मिक्स हो चुकिए अब हम इसे फ्राइ करेंगे करेले को फ्राइ करने के लिए मैंने यहाँ पर कड़ाई में ओयल गरम होने के लिए रख दिया है मैंने यहाँ पर ग्यास की फ्रेम को हाई में रखकर उसे अच्छी तरह से गरम कर रही हूँ अई हमारी अच्छे से गरम हो जाने के बाद हम इसमें करेले को डालेंगे इसको हम हाई फ्रेम में रख कर ही फ्राइ करेंगे इसे हमरी करेले अचे क्रिस्पी बनेंगे करेले बनाचा7 हे आ दॉले ये एक पेली करेले बनेगे अब हमेंसे लेट में निकल देते हैं यह हमारी क्रिस्पी और कुरकुरी का रेले बन चुकी है अगर आप सबको आज का रेस्पी अच्छे लगा है तो मुझे कमेट करके जरूर बताना थैंक्यू फर वाचिंग माई वीडियो